Hello guys, this is Ankur Kaushik and you are welcome our channel UPSC Accessible. आज का हमारा टॉपिक है factors affecting temperature distribution of the ocean, क्योंकि चैप्टर का नाम है water ocean, chapter 13 class 11 NCERT geography। ठीक है, यहाँ तक क्लियर हो गया। देखो, ये स्टार्ट करने से पहले कि क्या-क्या फैक्टर क्या-क्या फैक्टर जो अफेक्ट करते हैं Temperature Distribution को इन दी ओशन, ये हमारी टॉपिक है। इससे पहले छोटा सा पैराग्राफ दिया हुआ है temperature of the ocean waters. इसमें ये क्या बोल रहा है कि ये जो सेक्शन है डील करता है स्पेशल, मतलब अलग-अलग रीजन्स में, अलग-अलग स्पेसेस में जो Temperature Distribution है उसके बारे में, और वर्टिकल Temperature Distribution के बारे में भी। मतलब सी के सरफेस पे जो टेम्परेचर होगा और सी के फ्लोर पे जो, सॉरी, ओशन के फ्लोर पे जो टेम्परेचर होगा वो क्या एक जैसा होता है या वराई करता है? वराई करता है तो किस तरीके से बढ़ता है? क्या नीचे जाते हुए टेम्परेचर जो है वो कम हो रहा है, ज़्यादा हो रहा है, किस पैटर्न से हो रहा है, एक जैसा है या कुछ पैटर्न चेंज होता है? ये सब बातें हम डिस्कस करने वाले हैं इस चैप्टर में। आगे कह रहा है ये ocean waters get heated up by solar energy just as land. जैसे लैंड सोलर एनर्जी से हीट अप होती है वैसे ओशन वाटर भी हीट अप हो जाता है। The process of heating and cooling of ocean water is slower than land. ये हमें पता ही है कि ओशन जो है वो लैंड से कम, अ, लंबे टाइम में स्लोली हीट अप होता है और फिर कूल भी, कूलिंग जो होती है वो भी धीरे धीरे होती है इन कंपैरिजन टू लैंड। ठीक है, पहले पढ़ चुका हूँ, इसी की वजह से लैंड ब्रीज और कोल्ड ब्रीज जो है वो चलती है, ये भी हम पहले पढ़ चुके हैं। ठीक है, चलिए आइए अब हम देखते हैं कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं किस चीज़ को, Temperature Distribution in the ocean को। सबसे पहला हमारा फैक्टर है लैटिट्यूड। देखो ये बात तो स्वाभाविक सी है, देखो आप सबको पता होगी कि जो भी, जो रीजन इक्वेटर के पास है, जो लैटिट्यूड इक्वेटर के पास है, वहां पे इंसुलेशन ज़्यादा होगी, तो ऑब्वियसली बात है वहां पे टेम्परेचर ज़्यादा होगा, लैंड पे भी ओशन पे भी। जैसे जैसे हम पोल्स की तरफ बढ़ेंगे, हाई लैटिट्यूड की तरफ बढ़ेंगे, इंसुलेशन कम होती जाएगी, वहां पे टेम्परेचर जो होगा कम होगा, लैंड पे भी ओशन पे भी। यहाँ तक बात तो आपको समझ आ गई। यही बात ही कह रहा है, the temperature of surface of water decreases from equator towards pole. Pole से इक्वेटर से पोल की तरफ जैसे हम चलेंगे तो जो वाटर का टेम्परेचर है, सरफेस वाटर का, वो कम होता जाता है। ठीक है, आगे कह रहा है because the amount of insolation decrease polewards. क्यों है, इसका रीजन क्या है? सिंपल सा रीजन है कि पोल की तरफ जैसे हम चलेंगे तो अमाउंट ऑफ इंसुलेशन भी कम होता जाएगा। ठीक है, यहां तक समझ आ गया। आगे कह रहा है unequal distribution of land and water. हमारा, इसका मतलब क्या है, हमारा जो ग्लोब है, हमारा जो, अगर आप वर्ल्ड मैप देखोगे तो उस पर कहीं लैंड है कहीं वाटर है। ऐसा तो नहीं कोई पैटर्न में तो नहीं है ना कि इतने यहाँ पे कहीं सिर्फ एक जगह लैंड है एक जगह वाटर नहीं। अगर हम पृथ्वी को दो हिस्सों में बांटें, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर ऊपर वाला और सदर्न हेमिस्फीयर नीचे वाला, तो नीचे वाले हिस्से में लैंड कम है और ऊपर वाले हिस्से में लैंड ज़्यादा है।
ये बात तो हमें पता है, क्योंकि लैंड सी के ओशन के कंपैरिजन में, वाटर के कंपैरिजन में जल्दी गर्म होती है, तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में क्योंकि लैंड ज़्यादा है और लैंड जल्दी गर्म हो रही है, तो सी वाटर भी लैंड के कॉन्टैक्ट में है तो जल्दी वार्म अप हो जाएगा। इसका उल्टा सदर्न हेमिस्फीयर में होगा, क्योंकि वहाँ पे लैंड कम है, वाटर ज़्यादा है, तो वहाँ पे जो टेम्परेचर कंपैरेटिवली कम रहेगा। क्या कह रहा है ये? The oceans in the northern hemisphere receive more heat. Oceans जो लेटर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो ज़्यादा हीट रिसीव करते हैं due to their contact with larger extent of land than the ocean in the southern hemisphere. क्योंकि नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लार्जर एक्सटेंट ऑफ लैंड है, ज़्यादा लैंड है, लैंड मास ज़्यादा है सदर्न हेमिस्फीयर के कंपैरिजन में, तो वहाँ पे हीट भी ओशन जो है वो ज़्यादा रिसीव करते हैं लैंड से। ठीक है, <coughs> अगला हमारा आ गया प्रिवेलिंग विंड। प्रिवेलिंग विंड कैसे काम करती है? हमने पहले पढ़ा था सी ब्रीज और लैंड ब्रीज के बारे में। ठीक है, जो ब्रीज लैंड से सी की तरफ चलती है, कुछ हवाएँ ऐसी होती हैं, कुछ, अ, विंड्स ऐसी होती हैं जो सी से लैंड की तरफ चलती हैं। अब यहाँ पे एक छोटी सी सोचने वाली बात है, जो ओशन का सरफेस है वो वार्मर है क्योंकि उस पर इंसोलेशन रिसीव कर रहा है वो, वो वाटर, ठीक है, तो सरफेस वाटर वार्मर होगा। जो विंड सी से लैंड की तरफ चलेगी वो विंड अपने साथ सरफेस का वाटर सारा बहाकर कोस्ट के पास लेके जाएगी और वहाँ पे क्या होगी, पाइल अप कर देगी, सारा पानी, गर्म पानी इकट्ठा कर देगी, कर देगी नहीं कर देगी, और आसपास के रीजन का टेम्परेचर बढ़ जाएगा। ऐसा होगा, ठीक है। इसका उल्टा सोचिए, जो विंड लैंड से सी की तरफ चल रही है वो जो पानी है ऊपर का सरफेस जो वार्म वाटर है वो सारा कोस्ट से दूसरी तरफ लेकर के चली जाएगी आगे की तरफ, और क्या होगा रिजल्टेंट, जो नीचे का पानी है ठंडा वो ऊपर आ जाएगा, तो वहाँ पे टेम्परेचर कम हो जाएगा, है ना। यही ये कह रहा है। The wind blowing from the land towards the oceans drive warm surface water along from the coast, resulting in upwelling of cold water from below. जो विंड जो है जो लैंड से कोस्ट की तरफ, लैंड से ओशन की तरफ चल रही है, वो क्या करेंगे, वो ऊपर का सरफेस वाटर अपने साथ ले जाएँगे अंदर ओशन की तरफ, और इसका रिजल्ट क्या निकलेगा कि नीचे का जो वाटर ठंडा है वो ऊपर आ जाएगा। इसको हम अपवेलिंग ऑफ कोल्ड वाटर कहते हैं। ये टर्म ओशन अभी हम पढ़ेंगे, बार बार आएगी जब करंट्स हम पढ़ेंगे, upwelling of cold water from below. ठीक है, जब ऊपर का पानी हट जाता है किसी भी रीजन से और नीचे का ठंडा पानी उसकी जगह ले लेता है, तो उसको अपवेलिंग ऑफ कोल्ड वाटर कहते हैं। ठीक है, it results into longitudinal variation temperature. Longitudinal variation तो आएगी, एक, एक जगह का पानी जब दूसरी जगह जाएगा तो वो टेम्परेचर क्या होगा, वो पानी का टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो उस जगह जाके वो टेम्परेचर बढ़ा देगा, है ना। तो लॉन्गिट्यूडनल, और इस जगह पे क्या हो रहा है, इस जगह पे कोल्ड अपवेलिंग हो रही है फ्रॉम बिलो, तो यहाँ का टेम्परेचर कम हो जा रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है लॉन्गिट्यूडनल वेरिएशन आएगी आएगी। ठीक है, आगे कह रहा है ये contrary to this the onshore wind, जो विंड शोर से चलती हैं, ठीक है, पाइल, पाइल, सॉरी, शोर की तरफ आती हैं, जो सी से कोस्ट की तरफ आ रही हैं, pile up the warm water near the coast, वो कोस्ट के पास वार्म वाटर पाइल अप कर देंगी and raises the, this raises the temperature, और उस जगह का टेम्परेचर जो है वो बढ़ा देंगी। ठीक है, तो ये तीन चीजें समझ आ गई। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। चलिए अगला हमारा है warm currents, sorry ocean currents. Ocean currents कैसे जो है Temperature Distribution में हेल्प करते हैं। ओशन करंट्स जो होते हैं दो तरीके के होते हैं, वार्म करंट्स और कोल्ड करंट्स। अगर कोई वार्म करंट किसी कोल्ड रीजन में जाएगा तो वहाँ का टेम्परेचर बढ़ा देगा, ऑब्वियस सी बात है। उसी तरीके से अगर कोई कोल्ड करंट वार्म रीजन में जाएगा तो उस जगह का टेम्परेचर कम हो जाएगा, क्योंकि कोल्ड करंट जो ठंडा पानी लेकर के आएगा, है ना, तो वहाँ का टेम्परेचर कम हो जाएगा, स्वाभाविक सी बात है। क्या कह रहा है ये, warm ocean currents raise the temperature in cold areas. जो वार्म ओशन करंट्स हैं वो कोल्ड एरियाज में टेम्परेचर बढ़ा देते हैं, while the cold currents decrease the temperature in warm areas. <coughs> जबकि जो कोल्ड, अ, ओशन करंट्स हैं वो वार्म एरियाज में टेम्परेचर को कम कर देते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल दे रहा है ये गल्फ स्ट्रीम। गल्फ स्ट्रीम एक वार्म करंट है, वो क्या करता है, raises the temperature near coast of North America and west coast of Europe. Gulf Stream एक वार्म करंट है, वो क्या करता है, नॉर्थ अमेरिका का और वेस्ट कोस्ट ऑफ यूरोप का टेम्परेचर जो रेज कर देता है जब वहाँ पहुँचता है, जिसकी वजह से वहाँ का टेम्परेचर थोड़ा सा बढ़ जाता है। ठीक है, अगला एग्जाम्पल क्या दे रहा है, लैब्राडोर करंट, जो कि एक कोल्ड करंट है, वो क्या करता है, lower the temperature near north east coast of North America. क्या करता है, नॉर्थ अमेरिका का नॉर्थ ईस्ट कोस्ट है वहाँ का टेम्परेचर कम कर देता है। क्यों? क्योंकि ये एक कोल्ड करंट है। ठीक है, आगे क्या कह रहा है ये, all these factors influence the temperature of ocean currents locally. ये जो चार फैक्टर हमने पढ़े हैं, ये ओशन करंट्स का जो, अ, सॉरी जो Temperature Distribution है, ये क्या करता है, ये लोकली इंपैक्ट करता है। All these factors influence the temperature of ocean currents locally. ठीक है, ये सब जो है लोकली ओशन करंट्स का टेम्परेचर को इंपैक्ट करते हैं। ठीक, आगे एक बात और बोल रहा है ये, the enclosed sea in the lower latitudes record relatively high temperature than the open seas, while whereas the enclosed seas in the high latitudes have lower temperature than the open seas. देखो कोई एनक्लोज सीज है, एक हाई लैटिट्यूड में एक लोअर लैटिट्यूड में, ये इक्वेटर के पास है, ये पोल के पास है, सराउंडिंग में लैंड होगी, यहाँ भी लैंड होगी, यहाँ पे जो टेम्परेचर होगा कंपैरेटिवली ज्यादा होगा। क्यों? ऑब्वियसली बात है, यहाँ पे इंसुलेशन ज्यादा है। दूसरा एक फैक्टर और काम कर रहा है यहाँ पे, इसके चारों तरफ लैंड है, क्योंकि लैंड इक्वेटर के पास है तो लैंड और ज्यादा हीटिंग, हीट एब्जॉर्ब करेगी तो और ज्यादा टेम्परेचर यहाँ का बढ़ जाएगा। ऑन द अदर हैंड इस पे क्या, क्या हो रहा है, यहाँ पे इंसुलेशन कम काम कर रही है, इंसुलेशन कोई काम नहीं कर रही है, क्योंकि इंसुलेशन यहाँ कम है तो यहाँ का टेम्परेचर जो वो कम हो जाएगा। और लैंड भी क्या होगा, इंसुलेशन कम है तो लैंड भी उतनी ज़्यादा गर्म नहीं हो रही है, वो भी ठंडी है, तो वो भी इसको हीट ट्रांसमिट नहीं कर पा रही है, तो यहाँ पे क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादातर कम रहेगा। ठीक है, ये हमारा टॉपिक यहाँ पे खत्म हो गया। कुछ नेक्स्ट टॉपिक हमारा horizontal and vertical distribution of the temperature, ये हम अगली क्लास में कवर करेंगे। तब तक आपको वीडियो को देखना है, कुछ समझ नहीं आया तो कमेंट कर दीजिए, मैं दोबारा बता दूंगा। और अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। Thank you.